आज हम नीशन के गोपाल गन जिला के बरोली पर्खण में बखरोर पंचबटिया गाउं में आईलबा नीशन जैसे की अभी धान के बिया गिरावे के मोसम बाल लेकिन समू के दिदी ग्राम संगठन से अनुदान न मिला के कारण शिरी विदी से धान के खेती नईखी कईल चाहत यदि दिदी शिरी विदी से खेती करें तो उनका धान के फसल के अच्छा उप पैदावार मिली इबात समझावे खातिर की दिदी शिरी विदी से धान की खेती बिना अनुदान के भी कर सकतरी और अधिक उपजपा सकतरी खातिर बियारपी भया बतावा तानी अधिन का व्याति हो अधधिन वाहिन ऐलने नगार्वावण दिदी नगया Ale या का्पात वाधन में कामजल थ होता है ने दिल्ल HEY थी काइल ही नए की खेती कोई लाही नहीं कि लिदी में काई बहुत श़ता थिदी बारी सोँते नएखे दीदी खेती के नहीं हुई घरा ओ और भी ऐसे में मैं कुछ सोचा है या इतभ управ राव। मैं झालने कि रहरर मांचाता एक्टार के समय में जाता है। जुट मुट कर्या अजाता है सेुट मुट देखं और जाईंता अजिसरा है् एक्षा है तको बिडूफर सुट whim v को अन्दी फायदा बाटे समय चात मिलेता है ना भीया मिलेता अ अ फारम भरा तटे आथ दोस दिन में आजाए फेन पहिसाई आपस आजाता कौन्छी फायदा बाटे जूठो का मीटिंग में तूलोनी बाइठल बाड़ू ऐसे कन फायदा नाई खे आनू खांदा भीया किसान हं आई सन के तो खेती का रहा हें के बा्टे तो पना ही सब जाई के कर रहे साै यह मिल ठीछे में बाते तो हमने क्क चछा कर जा यह तो जेख़जे की क स सो ठीक बादी है छोगए दियर प्वय आई है तब यह मिंटेन में हमने के चछा कर लेए अ सิ्फिंत में अपन सेखिय बाइब है कि मीटिंगे का फायदा बають ne कुछ नप भायला हुए प्रजब अपने से खेति करें किवाइब है कि проходlass का फायदा बाइब क्या अपने सेखिय म затहुआ न जब कुछ अ Αफ चिति कर लिए मसे नआ backward कि भीयों के मीटिंग भा अब यारपी भया वाई आन तो उनके सा कॉनभवात राई लिहाल जाई अपने उबातायम नौ चनावते दीदी बानी हाँ बाने चाली भीयों मीटिंग के टायम हो गल बाया चला चलता निए अध्याक्स दीदी अब चलेन वी भीयों मीटिंग सुरू कहला है का दिदी खाली-खाली मीटिंग कहला था पिछला भारत खाद भया मिल रहे जीवकास है अब क्या नेखे मिल टीक कहा टैणि दीदी पीछला दूतीन शाह कर दूते रहे ने इसो नेखे भीयों मिल त कि अधिक आतानी कि हमरो गोरे बोलो तरो नियाटे जे खाद भिया मिलता ने के तो मीटिंग में गोले से का फाइदा बादा सब दिदी सांथ हो जाएं लो भी यारपी भई आए नी तो हम पूछे नी कि खाद भिया का है नहीं खे मिलत सब दिदी को पंडा है आई भईयबवु थींग भुयक का समचेर भाई भुदी समचे ठीके भाई और दिदी काहल चल बार रवलंके अमनिक चाहल चल ठीके बाटे जीवकासे दूतीन सल्काट भीया मीला लप नहीं खे मीलदी लोखी सियाल बलु काहै नाहीं खे भईया मीलत तेकर बाडरे में बताएं एक बाड़ा प्रास्न ने जावाब हम एक उधारन के सब देता नि बढ़ हो जाई हैं ता खुद आपने से चले लगे हाँ ठीक होएंगा निया जीवका रोगालेंका चले के सिखाई और रह दिखाई जै के तो चले के बाँ आचा देवर बाताया है क्यों के मुर्गा खाई के पसंद कर आला अचा देवर लाइंका पाच किलो मुर्गा फिरी म बॉर्गी पालन सिखा दिया जए तब करते दिन चले जब मुर्गी पालन सिख जाब सम्द तो जिन भर खाईब सम्निक हाँ अधे जिवका यह चाहता है कि रहागा दू दिन तीन इन काहे खाई जिनगी वखाई और इक कमाई एसे लाब उठाइं जीवका रह देखा दोर और यह तकनिक से रहुगा लाब उठाई। अच्छा दे रहो लगे खाद भीज केतना मितला जीवका के माध्यां से आउ को रुपिया में? एक कठा में 30 रुपिया लागत रहा है। हाँ भाया एक कठा में 30 रुपिया लागत रहा है। अच दो दे इव बता ही लोगें एक कठा में इसे भीधिक के क्या इतना धान उपज भaय है। आपनमान कोईले रानी तो पच्पण किलो भवह हालो सीरी भीधिसा कैलाा मित पचासी कीलो گ साओं ऑच्पं confirm यह पाचासी कीलो में तीस कीलो अधिका होता। तो 30 किलो धान के कीमत के अतना भाई रोवालेगी तेनी बाता ही तो आँ भाईया, 30 किलो धान के बारपेक हिसाब से 360 रुपय भाई अच्छा देदी, बाता ही, जीवका 30 रुपय खादर भीज नाद दे, तो रोवा 360 रुपय छोड़ दे अच्छा देदी, रोवालांके जीवका खाद भीज भले नाद देव्वालांके सीरी बीधी के खेती के अतर होई धान के हाँ भया, शिरी बिधी के खेती कोईला से का फाइदा भाइदा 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 भ सब्सक्राइब 514 एच्छा एक बार में कितना कर्फश लाग फांचा टीन बार का उगल 15 अट पांचा दिदी शमानी बदी 100 शरी बदी में 15 कि आ भीज में इस में हो जाएगा सास्थो पचास एपिया और की शी नीभी में हो जाएगा सो और प्या समानी बिदी में 20 जुपचार ना होला श्री बिदी में 20 जुपचार होला तो एमें हो जाए 15 रुपिया समानी बिदी में 409 रुपिया और पोटास का कीमत है 179 रुपिया और श्री बिदी में बर्मी कोंपोस्ट डला अधिक डाल दला से दिये पी यूरिया आपोटास की काम ना लागला सिरी बिदी में सिरी बिदी में सिरी बिदी में सिचार कोंप लागला एट इमझतादेृ लगी निराई गुड़ाई है शौनी आं отмет सपरम्हें में। iPhone 5 बुरागों ट्टो सी शॉषपना। लिएक सब्सक्रें करिक वहार कोई dal खेटी कोईला से लागत लगाता दस यार नो सचोरासी रुपिया आजया में उपज़ता पंद्र किंटल सिरी बीधी में लागत लागत लागा लाग्सनी रुपीर्य और उपाई हो लाघ्रा 20-30 किन्टल देकर दी शिरी बीधी से खेती कई लागरं भी लागत अब ऊपाई बिर ज्छादा होता देखिन दी आमने के सिरी भीधी से खेती कोई जासे 10-15 किंट धान ज्यादा हुई और वेकर आका हमने के बायार में जे चलके बेचल जाओ पेकर कीमत 14,000 रुप्रे हमने के मुनाफा हुई आज के भीयों के मीटी में जीवका के भाया लो आए अलाबाट तीक बानू ए देखिलो ना दो जीवका के भाया होदे आये गनिलो हां सब दीदि के नमस्ते परनाम का हाल चल भास अथीक मैठिये अच्छा दीदि लोग इब बैठोक तो नहीं हमां बगाइचया में होखे के रहे इब इब शकियों कैसे होता बैठोक तो बगईचया में होखे ला लेकिन बारिस आगले तेई जाए आगई नीए असं दीद जबते थान शिरी विधी कैनुकुल होगिलबादान के ख्यतिकरे का रख्यतिय। अब पहले ग्राम संगठन से धान फीज ओगरान मिया इतरु लखर वालो के खरीदारी करत रत्रों हैं और शिरी विधी किसे ख्यतिकर अब दिदी बीजगरावे के अमया अगलबाद भीचरा लगवार कि चुकती नया चीजश बते दिदी ओकर है कि अपने हम ना अपने हम तो ग्राम संगतन से खाद बीज मिलत लगवार एक ठामें अधा क्ठामें डिदी लगा के देखा श्रीविदी से धान के खेती करे खातिर दिदी ग्राम संगठन अभी वियार्पी भहिया के बहुत बनिया से पर सिक्षन दे देले बा सब दिदी से यह अनुरोध भाय की जोन घर के धान के बीजबा उहे परियोग करी और वियार्पी भहिया ग्राम संगठन से जाके रुवा लोग अपनाई रुवा लोग फिछले दू-3 साल से श्रीविधी के खेती करा तनी अनुभाव बारुवा लोग के खुद भी करीं और बगल के अगल बगल के जेवी किसान वारन उनका के बताईं कि एकरा से श्रीविधी से खेती कहिला से काफ कत्मा उपज पैदावार से तीन गुना तक पैदावार में व्रिद्धी ओकेला सब दिधी के और सारे समुह के ग्राम संगटन के सब दिधी के इचीज बताईं हाँ भाई आंगा समाज में वाग वाग विल्भा हमने सिरीविधी अपने से हमने कॉलेप्शा हाँ देखी लोग इन दिधी अब हम परदन माने ट्रेनिंग करे ला सिखावेला नया नया तरीका के कोई से कोई से अच्छा तरीका से काम करे से हमनी के जिंदगी में सुधार हो सकता परिवार के आम दोनी बढ़ सकता कोई से अच्छा तरीका से साफ स्वक्ष आदमी रह सकता स्वस्थ रह सकता तो इन नया न तो इन नया नया जोन तरीका रुवा लोगन के बतावल जाला, सिखावल जाला ओ तरीका से जब काम होई तब फिर रुवा खुदे कहब कि हाँ तरीका अच्छा वाय करा के अपनावे के चाहिए। तो इन नया तरीका बतावल जाला ओ जाला, अब ये शब जब से ना मिली फिर भी आपन खेती करे के बाद अब देखिए दू-3 साल से रुवासब खेती करनी हाजाए श्री बीधी से तो समझ में आईल होई कि हाँ एह बीधी से खेती करिला से दुगना अरहाई गुना उपस ज्यादा हो जाता तो अब रास्ता यानि कि खेती करे के नया तरीका बता दे और गुल बा अब रुवासब के काम बा कि खाद भीज जीविका से मिलो आचाहे मत मिलो आपन वो भीधी से रुवा आगे खेती करत रही काहे कि इस संभव नहीं कि होर साल मने खाद भीज जीविका के दिवारा मिलते रहो देखिए जीविका का काम लोगों को आत्म निर्भर बनाना है कि वो स्वेम पे निर्भर करें सुरू में हम लोगों ने खाज बिज दिया कि ताकि आप उस रास्ते को सीख सके और अब आप खुद उस काम को करके खुद स्वेम सहायता करना है यह नहीं कि यहां जीविका का खाज बिज देगी तभी करेंगे या नहीं देगी तो नहीं करेंगे जैसे कि हमारे भीयारपी भाईया ने भी आप लोगों को अच्छे से समझाया है हमारे BPM भाई ने भी आप लोगों को इसके बारे में अच्छे से बताया है तो जब ये बात समझ में आ गई कि हमको किस श्रीविधी से अच्छा उपज मिलेगा तब तो फिर घर घर ये खेती होगी धान की उपज बढ़ेगी परिवार की अमदनी बढ़ेगी और इस तरीके से हम घर घर की गरीबी को कम कर पाएंगे हाँ भाई या हमने के सब मालूम हो गई भाई अभी हमने के सिरीविधी से अब खेती कोरब साथ हमने के कोई से आत्मा निर्भर हो खें सान हमने के समझ आच्छा से आग इल्भाई अब खाद बीज ना मिली तबो सीरीविधी से अमने के खेती कोलम सा वलो आके बात बतानी ले सब लोके धने बाद धने बाद का जी अभी ले खेते कोड़ाता का हो वियो मीटिंग हो गई भीयो वियो मीटिंग में का भाई ला अज मीटिंग में भी यारपी भईयाई आई रनिया तो सिक नियाट जी आपना बल बुता पर के तरी खाड़ा हो खल जाए अब समाज गई नी अब तो सिरी बीधी के ट्रेनिंग में हमाँ तरह संग चले औरी समुम में जन वीडियो पर साथ चले ला उद देखे तरह संग हमाँ चले हम रहा के रोवा तो मीटिंग में जाय से माना क्वात्र ने तो का हो गई पहले तो हमरा बुझाते ना रोला कि मीटिंग में का हो ला अब हमरा बात बुझायल बात अब तु समुम में हर एक मीटिंग में जै और आना बात कुछ समझाईल लो तो समझ के अई हा तन को बदलो मन को बदलो बाजार बदलने वाली है पग बदलो पायल बदलो जनकार बदलने वाली है पग बदलो पायल बदलो जनकार बदलने वाली है ए पगल डाल उस बीना को जिस बीना में जनकार नहीं पगल डाल उस चोणा को जिस दोना में हूं कार नहीं अर्णाथी बदलो भाला बदलो अरनाठी बदलो भाला बदलो तलवार बदलने वाली है अग बदलो पायर बदलो जनपार बदलने वाली है